हे दोस्तों, क्या आपको इन पांच टाइप की freedom में से जिंदगी में कोई भी एक freedom चाहिए या सारी चाहिए? कौन सी फ्रीडम्स की बात कर रहा हूं? पहली है ऑब्वियसली FINANCIAL FREEDOM, मतलब पैसों की कमी, स्कैरसिटी से freedom. दूसरी है Work Freedom, मतलब बिना मन जो काम जबरदस्ती करना पड़ता है उससे freedom. थर्ड, किसी पे भी ना डिपेंड होने की freedom. फोर्थ, एक mediocre life से freedom, मतलब बस ऑर्डिनरी बन के जीना और मर जाना। या फिर लास्ट, हाइपर रियलिटी से freedom, जिसके बारे में मैंने अभी ये रिसेंटली मेरा जो वीडियो था उसमें बताया था। अगर आपको इन सारी फ्रीडम्स में से कोई भी एक freedom भी चाहिए ना, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा काम का होने वाला है। अब देखो, ये पुराने वाले वीडियो में मैंने बताया था इस डायग्राम के बारे में, जो बोल सकते हो एक ट्रैप है, जिसे आप मैट्रिक्स का नाम भी दे सकते हो, जिसकी वजह से ही 99% लोग लाइफ में मीडियोकर बनकर रह जाते हैं, कभी कुछ बड़ा नहीं कर पाते, freedom अचीव नहीं कर पाते हैं, एक इल्यूजन में जीते हैं, जो बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है उनके लिए। अब उस वाले वीडियो में मैंने सारी प्रॉब्लम्स तो एक एक करके अच्छे से गिना दी थी, बट सोल्यूशन क्या है? वेल, सोल्यूशन के लिए भी अगेन mj demarco की उसी बुक में से मैं आपको इस डायग्राम को एक्सप्लेन करूंगा। ये डायग्राम अगर आप समझ गए तो आपको सारे सोल्यूशंस मिल जाएंगे, जिसे आप फॉलो करोगे तो आप वो सारी फ्रीडम्स अचीव कर सकते हो जिसके बारे में मैंने ऊपर बात करी थी, जिसकी हेल्प से आप उस मैट्रिक्स के जाल से निकल सकते हो। मैं सारी अच्छी अच्छी बात बताऊंगा, लेकिन एक रिक्वेस्ट है, SeeKen चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार। मैं ऐसे ही वैल्यूबल जो पेड कोर्स के लेवल की बातें होती है, बुक्स की डेप्थ वाली बातें होती है, वो सारी बातें आपके साथ फ्री में हर हफ्ते शेयर करता रहता हूँ। कुछ नहीं जाएगा, सब्सक्राइब कर लो, आपका सपोर्ट मिलेगा तो मुझे और अच्छा लगेगा इन बातों को शेयर करने में। इसलिए अप्रिशिएट करने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना अगर आपने नहीं दबाया तो। चलो अभी आते हैं मेन बातों पे। अगर आपको ये सारी फ्रीडम्स अचीव करना है ना, तो वो सारी freedom की शुरुआत होती है एक मूवमेंट से। टोनी रॉबिन्स भी इस चीज के बारे में बोलते हैं कि कई बार लोगों को लगता है ना कि उन्हें अपनी जिंदगी बदलने के लिए बहुत बड़ी बड़ी चीजें करनी पड़ेगी, बहुत टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, तब जाके वो अपनी जिंदगी को बदल सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। आप लोग अपनी जिंदगी को एक मूवमेंट में भी बदलना चालू कर सकते हो। कई बार एक मूवमेंट भी बहुत होता है। ऐसे कई सारे लोगों को आप जानते होंगे जो लोग हमेशा सिगरेट पीते थे, बट फिर रिलेशनशिप में आ जाते हैं तो लोग सिगरेट पीना और अपनी कई सारी बुरी आदतें बंद कर देते हैं। बस कुछ ही मोमेंट में अपने आप को चेंज कर डालते हैं। ऐसी जिंदगी में ना कई बार बड़ी बड़ी चीजें लोग बदल देते हैं एक मोमेंट में, और ये इवेंट्स बहुत पावरफुल होते हैं। mj demarco इस इवेंट्स को बोलते हैं FTE event, मतलब हम सबकी लाइफ में कभी ना कभी एक ना एक बार ये मोमेंट आते ही है जब हमसे ना बर्दाश्त ही नहीं होता। हमें लगता है कि अरे बस बहुत हो गया यार, अब कुछ करना है, अब है ना अमीर बनना है, अब financial freedom अचीव करनी है, बहुत पैसे कमाने हैं, अपनी लाइफ में चेंजेस लाने हैं। मेरी लाइफ में तो ये मोमेंट कई बार आए हैं जिसकी वजह से एक्चुअली मैंने सारे चेंजेस लाए भी। बट अगर आपकी जिंदगी में अभी तक ये इवेंट नहीं आया है तो मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए वो इवेंट बने। इसलिए चाहो तो ये कमेंट भी कर देना, yes I will change my future. और कल परसों नहीं होगा ये, ये आप आज से ही शुरुआत करने वाले हो वीडियो को देखने के बाद से ही, राइट। अब देखो ये जो FTE होता है ये कई बार रियल भी होता है और कई बार फेक भी होता है। ये फेक बनता है चार थ्रेट्स की वजह से, ठीक है। कौन से है वो चार थ्रेट्स? पहला है mediocre life. अगर मैं आपसे पूछूं कि एक बहुत अच्छी बेस्ट लाइफ का दुश्मन क्या है, बुरी जिंदगी? नहीं, बुरी जिंदगी नहीं है, मीडियोकर जिंदगी सबसे बड़ी दुश्मन है। Because बुरी जिंदगी रहेगी तो लोग उसे बदलने के लिए कुछ ना कुछ करते हैं, लेकिन जब मीडियोकर जिंदगी आ जाती है, जस्ट इनफ गुड जिंदगी आ जाती है ना, तो कई बार लोग अच्छी जिंदगी की तरफ नहीं आगे बढ़ते हैं।
Comfort is the number one killer of dreams, इसलिए इससे बच के रहो। सेकंड चीज जिससे आपको बचनी है एक रियल FTE इवेंट प्रोड्यूस करने के लिए, वो है गार्डेड ईगो एंड प्राइड। मैं ऐसे कई सारे लोगों को देखता हूं जिन लोगों के पास बहुत बड़ी बड़ी डिग्री है, लेकिन वो लोग अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? बिकॉज उनका ईगो बहुत बड़ा है। कई बार उन्हें काम तो मिलते हैं, जॉब ऑफर्स भी आते हैं, लेकिन वो लोग बोलते हैं यार मैंने इतनी मेहनत से इतनी बड़ी डिग्री हासिल की है और मैं बस इतने पैसे के लिए काम करूंगा, मैं बस यहां काम करूंगा, हो ही नहीं सकता है। और कई बार इनका ये जो ईगो और प्राइड होता है, यही उनके लिए ना वो रियल FTE इवेंट आने नहीं देता है। जबकि आपने देखा होगा जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, जिन्हें सच में अपनी जिंदगी बदलना होती है, वो लोग ये सब छोटी मोटी बातों के बारे में नहीं सोचते हैं। इसीलिए वो लोग कई बार हफ्तों महीनों विदाउट पेमेंट काम करते हैं, मेहनत करते रहते हैं, क्योंकि उनके लिए उनका ईगो बड़ा नहीं है, उनके ड्रीम्स बड़े हैं। थर्ड, रिस्पॉन्सिबिलिटी। कई सारे लोग है ना जाने अनजाने में गलती करके बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अपने सर पे उठा लेते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है वो लोग चाह कर भी बड़ी चीजें नहीं कर पाते हैं। और लास्ट सबसे फोर्थ कॉमन चीज है फियर। जो रियल FTE इवेंट होता है ना, वो किसी चीज से नहीं डरता है कि अब क्या होगा, आगे क्या होगा, पैसे नहीं आए तो, बिजनेस नहीं चला तो, यूट्यूब चैनल बनाया लेकिन नहीं चला तो क्या होगा। वो लोग ये सारी चीजों के बारे में नहीं सोचते हैं, वो लोग बस डिसीजन लेते हैं और एक्शन लेना स्टार्ट करते हैं। बस ये चार चीजों से बच के रहोगे तो आपका वो TFE, ये वाला जो इवेंट है वो रियल इवेंट आ पाएगा। ये इवेंट आ गया आपकी जिंदगी में। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप आता है वो है Three B का। Three B क्या क्या होते हैं, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हो, Three B स्टैंड करता है बिलीव्स, बायसेस एंड बुलशिट्स के लिए। तो पहले हम देखते हैं बिलीव्स के बारे में। ऑथर बोलते हैं कई बार ना लोगों के लाइफ में वो रियल FTE इवेंट आ भी जाता है, वो लोग सब चीज करने के लिए रेडी रहते हैं, डरते नहीं है, अपना ईगो बीच में नहीं लाते हैं, mediocre life से निकलना चाहते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी ओवरकम कर लेते हैं, बट फिर भी है ना उनका बिलीफ होता है ना, जो बिलीफ वो स्ट्रांग नहीं हो पाता है, और वो बिलीफ स्ट्रांग नहीं होता है इसलिए लोग कुछ नहीं कर पाते हैं। ऑथर बताते हैं आठ टाइप के गलत बिलीफ हम सबके दिमाग में कहीं ना कहीं बैठे होते हैं, जिन्हें हमें freedom अचीव करने के लिए अपनी जिंदगी से निकालना ही निकालना पड़ेगा। कौन सा है वो आठ बिलीफ? पहला है द शॉर्टकट स्कैम। कई बार जब मैं इवेंट पे जाता हूँ, कहीं पे जाता हूँ या लाइव भी करता हूँ, तो बहुत सारे लोग के क्वेश्चन सुन के मुझे समझ में आ जाता है कि यार ये बंदा है ना कहीं ना कहीं वो शॉर्टकट ढूंढने की कोशिश कर रहा है, ये बंदा वो कहीं ना कहीं वो मैजिक पिल, वो मिरेकुलस वेपन ढूंढने की कोशिश कर रहा है, जो शायद उसे लगता है कि उसे मिल जाएगा तो वो बहुत सक्सेसफुल बन जाएगा। हम सबके दिमाग में कहीं ना कहीं ये रहता है कि यार ये वाले इंसान, ये जो अमीर इंसान है ना, इसको कुछ तो सीक्रेट पता है जो हम लोग को बता रहा नहीं है, वो कोई तो मैजिकल शॉर्टकट रास्ता है जो हमें बता रहा नहीं है, जो अगर मुझे पता चल गया तो मैं पक्का अमीर बन जाऊंगा या फिर मैं अपने ड्रीम्स को अचीव कर लूंगा। बट ये चीज सच नहीं है और इसे ही बोलते हैं द शॉर्टकट स्कैम। बिकॉज कई बार है ना इस बिलीफ के चक्कर में लोग कई सारे ऐसे प्रोडक्ट सर्विसेज बना के बेचते हैं ना जो बेसिकली फेक होती है कि यार हमारा ये कोर्स ले लो और सात दिन में आप पतले हो जाओगे, हमारा ये चीज ले लो और एक महीने में आप बहुत बड़े यूट्यूबर बन जाओगे। अगर आपको कोई भी ऐसी बड़ी बड़ी बातें कर रहा है ना, वो गेट रिच क्विक या शॉर्टकट बेचने की कोशिश कर रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली वो गलत ही होगा। बिकॉज सच तो ये है कि 99% लोग इवेंट्स पे फोकस करते हैं कि यार इस बंदे ने वन मिलियन डॉलर कमा लिए, तो वो इस इवेंट को हाईलाइट समझते हैं, और बस एक परसेंट लोग ही होते हैं जो प्रोसेस के पावर को समझते हैं। वो इवेंट तक पहुंचने के लिए, वो एक मिलियन डॉलर कमाने के लिए उसने कितने सालों तक मेहनत करी। इसलिए इस बिलीफ से बच के रहो। सेकंड बिलीफ जिससे आपको बचना है, द स्पेशल स्कैम। अब ये जो स्कैम है ना, इसमें दो टाइप के लोग होते हैं, आप बोल सकते हो।
जो दोनों ही गलत होते हैं। पहले वो लोग जिन्हें लगता है ना कि यार कुछ बड़ा अचीव करना है ना, बड़े बड़े सपनों को अचीव करना है, तो उसके लिए ना कुछ ऐसे टैलेंट की जरूरत होती है जो उनके पास नहीं है। या फिर दूसरे वो टाइप के लोग होते हैं जिन्हें लगता है कि यार मुझे वो सारी चीजें अचीव करना है ना, मुझे जैसे कि मिलियनर बनना है, तो वो सारा टैलेंट मेरे अंदर ऑलरेडी है जो मुझे मिलियनर बनने के लिए हेल्प करेगा। बट सच ये है कि ये दोनों बात सच नहीं है। ये दोनों ही कहीं ना कहीं फिक्स्ड माइंडसेट की तरफ इशारा करता है, जहां पे लोगों को लगता है कि हमारे पास जो टैलेंट है वो सारी चीजें फिक्स्ड होती है। बट सच तो यह है कि आप कोई भी फील्ड में अगर रेगुलरली काम करते जाते हो तो आपको उस फील्ड की नॉलेज होती रहेगी और आप वो सारी चीजें अचीव कर सकते हो जो किसी और ने करके रखी है। फाइनेंस में अगर आपको अच्छा बनना है, 5 साल फाइनेंस की पढ़ाई करो, उससे रिलेटेड वीडियोस बनाओ, किसी मेंटर के पास जाके सीखो। ट्रस्ट मी, 5 साल में आप बहुत बड़े फाइनेंस के गुरु बन जाओगे। और यही डिफरेंस होता है ग्रोथ माइंडसेट और फिक्स माइंडसेट के बीच का। ग्रोथ माइंडसेट वाले ये समझते हैं कि अगर बस वो लोग टाइम और एफर्ट और एनर्जी इन्वेस्ट करेंगे और चीजें सीखते रहेंगे तो वो लोग कुछ भी अचीव कर सकते हैं। फिक्स माइंडसेट वाले ये नहीं सोचते हैं। तो खैर, ये बिलीफ को तोड़ने के लिए आपको याद रखना है Kaizen Principle. अगर आपने इसके बारे में सुना होगा, काइजन वही बोलता है कि कैसे डेली आप टाइनी इंप्रूवमेंट्स कर सकते हो डेली बेसिस पे, जो आपको धीरे धीरे ऊपर लेके आता रहेगा। और इसको करने के लिए अगेन 3 पॉइंट्स है जिस पर आप ध्यान रखो। पहला है ट्राई टू अचीव मास्टरी। जो भी चीज आप करना चाहते हो उसमें सबसे बेस्ट बनने की कोशिश करो डेली एफर्ट्स डाल के। सेकंड, टाइनी इंप्रूवमेंट्स करने के ऊपर फोकस करो। ऐसा नहीं कि आप एक साथ ही बहुत सारी चीजें करना है, छोटी छोटी चीज डेली करते रहोगे तो वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज करते वक्त आपको कंपैरिजन नहीं करना है। आपको सोशल मीडिया पे दूसरे लोग क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, वो सब चीजों पे इतना फोकस नहीं करना है। मैक्सिमम फोकस आपको अपने आप पे करना है, ठीक है। इसके बाद थर्ड रॉन्ग बिलीफ जो आपको आगे बढ़ने नहीं देगा वो है द कंजम्पशन स्कैम। देखो, बचपन से ही ना हमें कहीं ना कहीं चीजें फ्री में मिलती रही है। अगर आपको भूख लगती थी, आप रोते थे, माँ बाप दौड़े चले आते थे आपको खाना देने के लिए। तो बचपन से कहीं ना कहीं हमें लगता है ना कि यार हमें बस रोना है, गाना है और चीजें फ्री में हमारे साथ हो जाएगी। स्पेशली वो पेरेंट्स जो लोग है ना हमेशा अपने बच्चे की हर जरूरत को पूरा करते हैं, उनके साथ ये वाला स्कैम सबसे ज्यादा होना स्टार्ट होता है, कंजम्पशन स्कैम, जहां पे उन्हें लगता है कि मैं बस कंज्यूम करता रहूंगा तो चीजें होती रहेगी। जबकि एक्चुअल में एंटरप्रेन्योर्स और मैट्रिक्स को तोड़ पाते हैं, वो समझते हैं कि अगर उन्हें कुछ करना है तो उन्हें कंज्यूमर नहीं बल्कि क्रिएटर बनना पड़ेगा। कोई भी चीज फ्री में नहीं होती है, आपको अपना टाइम, पैसे, एनर्जी देने पड़ेंगे कुछ बड़ा अचीव करने के लिए। इसलिए कुछ बातें याद रखो, don't follow the herd, lead it. हमेशा बस वही रास्ता मत चुनो जो सब चुन रहे हैं, नए रास्तों पे फोकस करो। फ्रेंचाइज खरीदने के बजाय फ्रेंचाइज बनाने पे फोकस करो। रेंट पे रहने के बजाय रेंट पे घर देना स्टार्ट करो। हमेशा बड़े-बड़े ब्रांड्स खरीदने के बजाय बड़े-बड़े ब्रांड्स बनाने पे फोकस करो। अच्छी-अच्छी सैलरी पे फोकस करने के बजाय अच्छी-अच्छी सैलरी पे लोगों को हायर करने पे फोकस करो। बड़े-बड़े सेल्स का इंतजार करने के बजाय बड़े-बड़े सेल्स खुद देना स्टार्ट करो। लेटेस्ट ट्रेंड को फॉलो मत करो, लेटेस्ट ट्रेंड को बेचो। हमेशा सिर्फ स्टॉक्स बाय मत करते रहो, उसे बेचना भी चालू करो। मतलब मोटा-मोटा बताऊं तो आपको यहाँ पे ये बिलीव रखना है कि कंजम्पशन नहीं बल्कि क्रिएटर बनना आपको जिंदगी में आगे लेके जाएगा। फोर्थ बिलीव है The Money scam. देखो, ये डाविंची की एक पेंटिंग है, सैल्वाटोर नाम की। अब ये जो पेंटिंग है ना, उसे सऊदी अरेबिया ने 450 मिलियन डॉलर्स में खरीदा, जो इंडियन रुपीस में इतना होता है। अब अगर उसे कोई भी नॉर्मल इंसान देखेगा ना तो वो सोचेगा कि यार ये पेंटिंग में है ही क्या, बट नहीं, एक्चुअल में कुछ तो रीजन होगा ना जिसकी वजह से लोगों ने इतना पैसा उसको दिया है, और उसको ही बोलते हैं एक्सट्रिंसिक वैल्यू।
देखो, दो टाइप की वैल्यूज होती है, एक इंट्रिंसिक वैल्यू और एक एक्सट्रिंसिक वैल्यू। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये जो माइक है मेरा, इसको बनाने में कुछ पैसे खर्च होते हैं, जैसे कि ये स्टील का रॉड बनाने का खर्चा, इसके अंदर का सर्किट बनाने का खर्चा, वायर का खर्चा, वो सारी चीजें बनने के जितने पैसे लग रहे हैं, अगर सिर्फ उसके हिसाब से देखें तो वो होती है उसकी intrinsic value. But extrinsic value ये है कि लोग इसका कितना पैसा देने के लिए तैयार है और इसकी एक्चुअल में लोग कितनी वर्थ समझते हैं। तो आपको क्या फोकस करना है, आपको ना इंट्रिंसिक वैल्यू और एक्सट्रिंसिक वैल्यू दोनों पे फोकस करना है, ना कि बस पैसों पे। कई बार लोग पैसा पैसा बहुत फोकस करते हैं, बट आपको फोकस करना है वैल्यू पे कि चीज की इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है या एक्सट्रिंसिक वैल्यू क्या है। जब आप उसको समझना चालू करोगे और जब क्रिएटर बन के अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विसेज के एक्सट्रिंसिक वैल्यू बनाओगे, तभी आप बहुत कुछ कर पाओगे। याद रखो, लोग है ना परसीव्ड वैल्यू पे फोकस करते हैं। कोई भी चीज अगर आपको बेचना है तो लोग तभी उस चीज को खरीदेंगे जब वो उस चीज की वैल्यू समझेंगे, और वो वैल्यू आपको परसीव कराना है, उन्हें समझाना है कि उस चीज की वैल्यू कितनी है। स्टारबक्स में जो चाय और कॉफी मिलती है, अगर आप वो देखोगे तो कोई भी गरीब इंसान सोच के देखेगा कि नहीं इतने पैसे की तो ये होनी नहीं चाहिए, इंट्रिंसिक वैल्यू तो बहुत कम है, बट उसकी परसीव्ड वैल्यू फिर भी ज्यादा है। क्यों? वो लोग ने ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया है, वैसा ब्रांड क्रिएट किया है। तो मनी से ज्यादा आप परसीव्ड वैल्यू के ऊपर फोकस करना चालू करो, ये चीज आपको अमीर बनाएगी। फिफ्थ बिलीफ जिससे आपको बचना है वो है द पॉवर्टी स्कैम। कई बार लोगों को लगता है ना कि यार अमीर बनने के लिए ना आपको किसी और को गरीब बनाना जरूरी है। ऐसा दिखाया जाता है ना कि जो अमीर होते हैं ना वो लोग बहुत सेल्फिश लोग होते हैं, और अगर आपको भी अमीर बनना है तो आपको भी सेल्फिश और दूसरों का कुछ काटना पड़ेगा, प्रॉब्लम क्रिएट करनी पड़ेगी। बेसिकली वैल्यू क्रिएशन को वो लोग जीरो सम गेम समझते हैं, जबकि सच ऐसा नहीं है। जेफ बेजोस इसलिए रिच नहीं है क्योंकि वो बहुत इविल है, वो रिच है बिकॉज वो बहुत सारी सर्विसेज और प्रोडक्ट्स ऐसे क्रिएट करते हैं जिनकी लोगों को जरूरत है, जो लोग उनसे खरीदते हैं। और ये चीज को समझो, आदमी अच्छा हो या बुरा हो, अगर आपको वो वैल्यूएबल चीज देगा तो आप उससे खरीदोगे। इसलिए ऐसे इंसान बनने पे फोकस करो जो लोगों को वैल्यू प्रोवाइड करता है। इसलिए हमेशा ये चीज को याद रखो, मैसिव अमाउंट ऑफ पैसा तभी क्रिएट होता है जब massive amount of value create होती है सोसाइटी में और उसे डिलीवर भी की जाती है अच्छे से। यही चीज अमीर लोग समझते हैं, जिसके वजह से लोग मैट्रिक्स तोड़ के बड़ी चीजें जिंदगी में कर पाते हैं, जबकि गरीब लोगों का ये बिलीफ सिस्टम होता ही नहीं है। छठा है द लक स्कैम। अच्छा देखो, ये कॉइन है, दस रुपए का कॉइन है, गेम खेलते हैं, ठीक है। मैंने इसको उड़ाया और मैंने ऐसा हाथ में रखा है, बताओ हेड्स या टेल। चलो समझो आपने टेल्स बोला और मैं देखा आ, ये आया हुआ है टेल, राइट। तो अब क्या आप लकी हो गए? चलो एक और बार उड़ाता हूँ, अब बोलो, अब अगर आपने टेल्स बोला तो नहीं, इस बार आया है हेड्स, तो मतलब क्या आप अनलकी हो गए? वेल नहीं, ऑब्वियसली टॉस उड़ाने से आप लकी अनलकी नहीं हुए हो, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस था, आपने मिस कर दिया, कोई बात नहीं। लेकिन आप इमेजिन करो, मैं वापस से अगर यही कॉइन उड़ाऊं और अगर मैं बोलूं अब अगर आपने सही जवाब दिया ना तो मैं आपको दस मिलियन डॉलर्स दूंगा। अब सडनली अगर आपने हेड्स बोला और आप जीत गए तो कई बार लोग है ना अपने आप को लकी समझने लगेंगे, या फिर टेल्स बोल दिए तो वो लोग अपने आप को अनलकी समझने लग जाएंगे, बिकॉज पैसा अब एलिमेंट आ गया है बीच में, जबकि उससे कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है पैसा आने नहीं आने से, क्योंकि ऑड्स तो फिफ्टी फिफ्टी थे पहले भी और अभी भी। अच्छा चलो इसको और इंटरेस्टिंग बनाते हैं। अभी समझो कॉइन उड़ाना मैं चालू करता हूँ, आपको दस बार मौका मिलेगा कि आपको आंसर देना है। तो अब आपको लगता है आपके लक के चांसेस बढ़ जाएंगे क्योंकि दस में से एक तो आप बोल ही दोगे, बहुत ज्यादा चांसेस निकल जाएगा, राइट। वेल यही है एंटरप्रेन्योरशिप और कंटेंट क्रिएशन या कुछ भी बोल सकते हो।
अगर आप प्रोडक्ट सर्विस लाते हो मार्केट में, कई बार है ना आपका वो नहीं चलेगा, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप में कुछ बुराई है या फिर आप अनलकी हो, नहीं, आप बस एक शॉट ले रहे थे, शॉट मिस हो गया, पास या फेल, आप फेल हो गए मे बी, बट बात यही है कि अगर आप टॉस उड़ाते रहोगे, मतलब ट्राई करते रहोगे, अलग अलग बिजनेसेस ट्राई कर रहे हो, अलग अलग कंटेंट ट्राई कर रहे हो, एक ना एक बार आप लकी हो ही जाओगे। बिकॉज यही होती है एंटरप्रेन्योरशिप, रिपीटिंग। कई सारे लोग ये बोलते हुए, कमेंट में किसी ने बोला भी था ना, मैंने बताया था कि मैं लकी हूँ, लास्ट वीडियो में मैंने इस चीज के बारे में बताया था, बट मैं लकी नहीं हूँ, मैं सिर्फ कंटेंट बनाते बनाते जा रहा हूँ, एक ना एक वीडियो मेरा हिट हो जाता है जिसमें मिलियन व्यूज आ जाता है। ऐसी आप भी लकी बन सकते हो, बस तीन चीजों पर फोकस करो। इंट्यूशन, कई सारे लोग है ना कई बार अपने गट को फॉलो करते हैं, वो लोग काम करते रहते हैं, गट को फॉलो करते हैं, तो ये चीज उन्हें लकियर फील कराती है। सेकंड, रूटीन लाओ अपनी जिंदगी में। जैसे कि मैं हर हफ्ते संडे को एक वीडियो डालता हूँ, कभी कभी और डालता हूँ, ऐसे आप भी अपना रूटीन लाते रहोगे और चीजें कॉन्स्टेंटली क्रिएट करते रहोगे तो आप और लकी बन सकते हो। और थर्ड, हमेशा ना पॉजिटिव और थैंकफुल रहो, ये तीनों चीजें आपको और लकी बनाने में हेल्प करेगी। सेवेंथ बिलीफ जिस पे आपको फोकस करना है वो है द फ्रुगैलिटी स्कैम, जो बोलता है डिफेंस 99%, ऑफेंस 1%। देखो कई सारे ऐसे क्रिएटर्स है, फाइनेंस से रिलेटेड क्रिएटर्स है, जो लोग है ना चीजें अब एक्सट्रीम में लेके चले गए। कई बार स्टार्टिंग में लोग काफी अच्छी चीजें बताते थे, मुझे भी अच्छी लगती थी, बट अब चीजें एक्सट्रीम में होना चालू हो गई। कई सारे लोग अब ये कार्ड यूज कर लो, ये टिप्स यूज कर लो, ये ट्रिक्स यूज कर लो, जिससे आपके इतने पैसे बच जाएंगे, इतना परसेंट पैसा बच जाएगा। एक फ्रुगैलिटी स्कैम, अगेन हम लोग कहीं ना कहीं वो middle class trap में ही ये चीज फंसाने की कोशिश कर रहा है। जाने अनजाने में लोग यही चीज कर रहे हैं कि आपको सिर्फ बचाने के ऊपर, डिफेंस के ऊपर फोकस करा रहे हैं। जैसे मैंने बताया ना, डिफेंस 99%, 99% लोग डिफेंसिव रहते हैं बहुत अपने पैसे को लेके, बचाना है बचाना है बचाना है। 1% होता है जो लोग ऑफेंसिव रहते हैं, ये चलो ये बुक खरीदता हूँ, ये कोर्स खरीदता हूँ, चलो ये करता हूँ वो करता हूँ, वो लोग डरते ही नहीं है, वो लोग ऑफेंसिव रह के कुछ ना कुछ एक्शन लेते हैं। ट्रस्ट मी, मैं भी अपनी जिंदगी में ऑफेंसिव रहा हूँ, मैंने ज्यादा बचाने पे फोकस नहीं किया। कई बार मैंने गवाया हूँ, बट ठीक है ना, क्या हो गया। लास्ट वाला मैंने आपको जो कॉइन वाला एग्जाम्पल दिया, कई बार हाँ मैंने हेड्स बोला और टेल्स आ गया, मतलब फॉर एग्जाम्पल मैंने कुछ डिसाइड किया और वैसा नहीं हुआ, मेरा पैसे बर्बाद हो गए मे बी, बट उससे मेरा डर भी खत्म होना चालू हुआ और मैंने नई चीजें ट्राई करी। वो नई चीजें ट्राई करने की वजह से आज आप मेरा वीडियो सुन रहे हो, आज मुझे रेगुलरली पैसे आ रहे हैं यूट्यूब के थ्रू, समझ रहे हो। तो एक चीज मैं आपको यही बोलूंगा, ये फ्रुगैलिटी एक स्कैम है। फ्रूगल होना अच्छी बात है, लेकिन एक्सट्रीम में स्टार्टिंग में तो फोकस नहीं करना चाहिए। मुझे लगता है स्टार्टिंग में आपको फोकस करना चाहिए एक्सपीरियंसेस गेन करने पे, थोड़ा निडर रहो, स्पेशली अगर आप थर्टीज के अंडर हो तो। थर्टीज के बाद में भी आप थोड़ा और ज्यादा, अ, प्रिकॉशियस हो सकते हो, बट ऑफेंसिव ज्यादा खेलो। बिकॉज याद रखो, समझो गरीबी आपका अगर दुश्मन है, वो आपके ऊपर अटैक कर रहा है, तो जब तक आप है ना सिर्फ डिफेंसिव रहोगे, सिर्फ है ना गरीबी से बचने की कोशिश करते रहोगे, तब तक अमीर नहीं बनोगे। अगर आपको अमीर बनना है तो आपको है ना तलवार निकाल के ना ऑफेंसिव होके उस गरीबी को अटैक करके मारना पड़ेगा, जिसमें हाँ आपको चोट लग सकती है, आपका लॉस भी हो सकता है, बट कोई बात नहीं, तभी आप गरीबी को हरा सकते हो, उससे आगे बढ़ सकते हो। मेक सेंस? ठीक है, तो ये वाली बिलीफ्स को भी तोड़ना चालू करो अगर आप मैट्रिक्स से निकलना चाहते हो, middle class trap से निकलना चाहते हो तो। अब आठवें बिलीफ पे आते हैं, गलत बिलीफ जो आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, वो है the compound interest scam. Wall Street ain't making you rich.
ना इस चीज के ऊपर ना ऑथर का बहुत ही स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है। वो बोलते हैं जो कंपाउंड इंटरेस्ट की हवा बनी हुई है ना, वो इतनी अच्छी नहीं है। वो बिकॉज वो तीन चीजों की वजह से आपको ले डूब सकती है। पहला ऑब्वियसली टाइम, रियलिटी और इन्फ्लेशन, जिसे ट्राइसिकल ड्रिबंग भी बोलते हैं वो। पहला ट्रुथ, जो ट्रुथ आपको समझना जरूरी है, पहला ट्रुथ है टाइम का। देखो कंपाउंड इंटरेस्ट में हम लोग ना सिर्फ होप के भरोसे अमीर बनने की सोचते हैं। I hope I am alive for this many years, I hope कि ये जो पैसा है वो इतने परसेंट से बढ़ता रहेगा, आई होप मुझे इतने की मार्केट यील्ड मिलती रहेगी, इतने डिकेट्स तक इन्वेस्ट करता रहूंगा। तो मतलब बेसिकली सारा होप का गेम चल रहा है। जबकि रियलिटी में कई बार जहां पे भी हम लोग फाइनेंशियल मार्केट्स में इन्वेस्ट करते हैं तो कई बार वो एसेट्स और कंपनीज पे डिपेंडेंट होता है, और वो कई बार वो जो कंपनीज और एसेट्स होते हैं वो लोग टिक नहीं पाते हैं। आपको पता ही होगा मैक्सिमम बिजनेसेस कई बार फेल ही होते हैं, और जो लोग अच्छे बिजनेस कर रहे हैं वो लोग इतने ज्यादा आपको रिटर्न देंगे भी नहीं। और थर्ड ट्रुथ भी है वो है इन्फ्लेशन का। देखो एक करोड़ रुपया ना दस बीस साल पहले बहुत वैल्यू थी, लेकिन आज एक करोड़ की इतनी ज्यादा वैल्यू नहीं है। आज मुझे मुंबई में एक करोड़ में अच्छा टू बी एच के घर मिलेगा ही नहीं, वन बी एच के एक करोड़ में मिल रहा है अच्छी सोसाइटी में, उससे भी ज्यादा में। तो बेसिकली आज अगर आप लोग इन्वेस्ट कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि यार कल मैं करोड़पति बनूंगा, तो यार दस बीस साल बाद जो करोड़ की वैल्यू है ना इन्फ्लेशन की वजह से बहुत ही कम रह जाएगी, तो आप वो ड्रीम लाइफ अचीव नहीं कर पाओगे जो आज आप सोच रहे हो कर सकते हो मे बी। तो ये चीज को भी समझना जरूरी है। ये थे आठ बिलीफ जिसको आपको तोड़ना जरूरी है अगर आपको ट्रैप से निकलना है। उसके बाद आता है बायसेस। हम सबके दिमाग में ना कुछ बायसेस होते हैं। अगेन ये बायसेस भी हमें आगे बढ़ने नहीं देते हैं। एक बायस है चेंज से रिलेटेड। हम सबको ना चेंजेस इतने पसंद नहीं होते हैं। 99% लोगों को चेंज से बहुत डर लगता है। इसीलिए कई बार वो लोग जॉब जैसा सिक्योर वे को पकड़ते हैं, बिकॉज उन्हें वो अनसर्टेनिटी नहीं चाहिए। उन्हें सर्टन होना है कि हाँ मैं इतना टाइम जाऊंगा, आठ घंटे काम करूंगा तो मुझे इतनी सैलरी मिलेगी। जबकि एंटरप्रेन्योर्स इससे काफी अलग होते हैं। वो लोग को पता है उनकी सैलरीज हमेशा चेंज होते रहेगी, कभी बहुत आ रहा है कभी बहुत कम आएंगे। और क्योंकि वो लोग ये रिस्क एपेटाइट रखते हैं इसीलिए वो लोग बहुत ज्यादा पैसे कमा पाते हैं, इसीलिए वो लोग ऐसे लोगों को हायर कर पाते हैं 99% लोगों को जो लोग के अंदर ये रिस्क टेकिंग एपेटाइट नहीं होता है, जो लोग चेंज से घबराते हैं। इसीलिए आपको ये चेंज वाला जो बायस है ना उससे अपने आप को बचा के रखना है। सेकेंड है बीइंग राइट, राइचियसनेस का बायस। 99% लोगों को ना सही रह के गरीब रहना पसंद है कंपेयर टू गलत रह के अमीर बनने का। कई बार आप देखना ना, मैं लोगों को बोलता हूँ भाई ये वाली बुक खरीद लो या फिर ये वाला कोर्स ले लो, तो लोग बोलते हैं कि यार ये बुक से कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, मैंने पैसे डाल दिए लेकिन कुछ नहीं हुआ तो। और कई बार ऐसा हुआ भी है, कई सारी चीजों से रिलेटेड मैंने जब अपने दोस्तों को, कई सारे लोगों को बोला कि ये कर, तो लोग बोलते हैं कि नहीं नहीं ये करने से लॉस होगा। अब इससे क्या होता है कि हाँ कई बार वो लोग सही निकलते हैं, लेकिन इसके जैसे वो लोग कई बार गरीब भी रह जाते हैं। जैसे मैंने पहले भी वीडियो में बताया ना, एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं ना वो लोग है ना टॉस में गलत बोलने से, मतलब हेड्स के बजाय टेल्स बोलने से घबराते नहीं, वो लोग दस बार गलती करते हैं क्योंकि उनको पता है कि एक बार भी सही निकल गया तो वो लोग की नैया पार हो जाएगी। समझ रहे हो, कई बार रॉन्ग रहते हैं वो लोग। मैंने भी अपनी जिंदगी में कई सारे ऐसे डिसीजन लिया है ना जो 99% लोग बोलेंगे गलत था। जैसे फॉर एग्जाम्पल नेटवर्क मार्केटिंग ले लो, बट जब मैंने वो चीज किया तभी मुझे समझ में आया कि क्या चीज उसमें सही थी, क्या चीज सही नहीं थी, जिसकी वजह से आप बोल सकते हो मैं और अपनी लाइफ में ग्रो कर पाया। ऐसे तो मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसे मैंने कई सारे गलत डिसीजन लिया, लेकिन वो गलत डिसीजन लेने की आदत की वजह से एक डिसीजन सही निकला, मैंने यूट्यूब किया।
अगेन बहुत सारे लोग यूट्यूब कभी करने का सोचते नहीं, क्योंकि उनके लॉजिकल ब्रेन के हिसाब से सात साल पहले तो यूट्यूब पे कोई करियर था ही नहीं, लोग पैसे कमाते ही नहीं थे, स्पेशली इंडिया में, तो वो तो एकदम ही गलत था। बट स्टिल मैंने वो चीज़ की। ऐसी आपको भी ना हमेशा राइट रहने के बजाय आप है ना थोड़ा सा रिच बनने पे या फिर रिस्क लेने पे फोकस कर सकते हो थोड़ा बहुत। Samuel washing, unconventional compels conventional reaction. पहले आपको पता है लोगों को लगता था कि यार ये जो अर्थ है वो पूरा फ्लैट है, ओवल नहीं है, राउंड नहीं है। आपको क्या लगता है जब किसी समझदार इंसान ने पहले जाके बोला होगा कि नहीं फ्लैट नहीं है, अर्थ तो राउंड है, तो लोगों ने क्या किया? उसे शाबाशी दी, उसे रिवॉर्ड किया? नहीं, लोगों ने लिटरली उसे पनिश किया, मार डाला। और ऐसे ही कई बार होता है, जब भी आप ना ट्रेडिशनल चीजें जैसी चीजें हो रही है उससे हट के जब भी कुछ चीज करने की कोशिश करोगे तो आपको अलग अलग जगह से फ्रिक्शन आ सकता है। और ये फ्रिक्शन से बचने के लिए भी कई बार हम लोग है ना ट्रेडिशनल पाथ को छोड़ के दूसरा पाथ लेने के ऊपर फोकस नहीं करते हैं, जबकि अगेन ये एक बायस है जिससे आपको लड़ना चाहिए। आप देखो अगर आपको कोई चीज करनी है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपको कंटेंट क्रिएटर बनना है, मे बी 99% लोग इसको एकदम बकवास चीज समझते होंगे, लेकिन 1% लोग है अभी भी जो लोग कंटेंट क्रिएशन से बहुत अच्छे पैसे कमा रहे हैं। तो अगर वो 1% लोग कर पा रहे हैं तो समझो वो अनकन्वेंशनल पाथ लेके आप भी चीजें कर सकते हो। नेक्स्ट है पोडियम पॉपिंग। अब ये वाले एग्जाम्पल से ना कई बार एक कंफ्यूजन भी आ जाती है। हम लोग को कई बार लगता है कि यार ये वाले इंसान ने, जीशान भाई ने जैसे फॉर एग्जांपल बुक समरीज बना के की है कंटेंट क्रिएशन, तो हमें भी एग्जैक्टली वही चीज करनी चाहिए, हमें भी उनकी तरह एनिमेशन सॉफ्टवेयर यूज करना चाहिए, हमें भी वैसी बुक समरीज बनानी चाहिए, हर चीज एग्जैक्टली वैसा करनी चाहिए। बट ये भी अगेन बायस है, ये चीज सही नहीं है। मेंटर्स जो होते हैं ना वो कभी भी आपको ये नहीं बोलेंगे कि एग्जैक्टली जो मैं कर रहा हूँ वो एग्जैक्टली वही चीज तुम भी करो, नहीं। हर इंसान अलग होता है और हर इंसान की यूनिक पॉइंट्स, उनके स्ट्रेंथ, उनके वीकनेसेस अलग अलग होते हैं, उनकी कंडीशन, उनका टाइमिंग अलग अलग होता है। तो हमें ये चीज को भी समझना चाहिए, बायस नहीं होना चाहिए कि यार ये बंदे ने एग्जैक्टली ऐसा किया तो मुझे भी एग्जैक्टली इसका ही जो स्टेप है वही एग्जैक्टली फॉलो करूंगा तभी मैं आगे बढ़ूंगा। नहीं, हर इंसान अलग है, हर इंसान की जिंदगी अलग है, हर इंसान के पास एक अलग पेन है जिससे वो अपनी एक अलग कहानी लिख सकता है और उसे लिखनी भी चाहिए। तो ये चीज को भी समझो। नेक्स्ट बायस आता है सर्वाइवल स्पॉटलाइटिंग। रिसेंटली स्टार्टअप की बहुत हवा चली, बहुत सारे लोग इसके जैसे स्टार्टअप करना चालू कर दिया। बिकॉज क्या हो रहा था कि जो स्टार्टअप्स के कुछ गिने चुने स्पॉटलाइट हीरो है उनकी बहुत ज्यादा मार्केटिंग हो रही थी और कराई जा रही थी या हो भी रही थी, जिसके वजह से सब लोगों का ध्यान उनके ऊपर था जो लोग बहुत सक्सेसफुल बन रहे हैं। ये देख के, ये स्पॉटलाइट देख के ना कई सारे लोगों ने ऐसा गलत डिसीजन लेना चालू किया कि चलो हमें भी स्टार्टअप करना है। बट वो लोग ये नहीं समझ रहे थे कि यार स्टार्टअप वाली फील्ड चुन लोगे, अपना कॉलेज ड्रॉप आउट लेगे तो आप स्टार्टअप में बहुत अमीर बन जाओगे, ऐसा नहीं होता है। आपको ये चीज भी समझना चाहिए कि स्टार्टअप बहुत टफ चीज है, इसमें मैक्सिमम लोग फेल होते हैं। हाँ, और अगर आप ये चीज को समझते हो कि मैक्सिमम आपको फेलियर्स ही मिलेगा, फिर भी आपको एंटरप्रेन्योरशिप में इंटरेस्ट है, आपको लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड करने में इंटरेस्ट है, आपको बिजनेस बनाने में इंटरेस्ट है, हायरिंग में इंटरेस्ट है, ऐसा कुछ बड़ा करने का शौक है, उनकी सारी प्रॉब्लम्स और नेगेटिविटी के बाद भी, तो आप सोच सकते हो कि आपको करना चाहिए। समझ रहे हो? नेक्स्ट जो बायस है जो हमें आगे बढ़ने नहीं दे सकता है वो है मोमेंटम पैरालिसिस। अच्छा, कई बार ऐसा होता है ना कंटेंट क्रिएटर्स लोग भी ना इसलिए फेल हो जाते हैं बिकॉज है ना वो लोग सोचते हैं कि मुझे चीजें ना ऐसी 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 करनी है, एक प्लान वो लोग बना लेते हैं। प्लान बनाना अच्छी बात है, लेकिन कई बार वो लोग प्लान पे कुछ ज्यादा ही स्टिक हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे फेसबुक भी जो आया था वो पहले हॉट एंड नॉट वेबसाइट थी, इंस्टाग्राम भी जो पहले था वो एक अलग वेबसाइट थी, बट फिर जो इंस्टाग्राम के फाउंडर्स थे उनको समझ में आया कि नहीं यार हमने जिस चीज के लिए बनाया था वो इतना ज्यादा यहाँ पे यूज नहीं हो रही है, ज्यादातर लोग यहाँ पे अपने फोटोज डाल रहे हैं और उस पर ज्यादा इंटरेक्शन आ रहा है, लोग उसे ज्यादा पसंद कर रहे हैं, तो उन्होंने अपने करंट प्लान को चेंज किया और उन्होंने फोटो बेस्ड ऐप बना दिया।
वैसे ही अगर आप अभी देखोगे तो इंस्टाग्राम पे मार्क जुकरबर्ग भाई ने क्या किया है, वो फोटो ऐप पहले था लेकिन अब ज्यादा रील ऐप बन गया है। अब वहां पे लोग ज्यादा रील्स देख रहे हैं तो उन्होंने चेंज करके रील्स पे आ गया। ऐसा नहीं था कि लोगों ने एग्जैक्टली प्लान बना के रखा था कि ये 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 चीजें ही करना है, प्लान ऑफ एक्शन जो पुराना था वही प्लान ऑफ एक्शन पे लोग काम करते रहे चाहे कुछ भी हो। नहीं, वो लोग ने वक्त के हिसाब से अपने आप को चेंज किया, अडेप्टेबल बने। बट मैक्सिमम लोग ये नहीं करते हैं। वो लोग ने सोच लिया कि ऐसा करना है तो फिर ऐसा ही करना है, और वो लोग फ्लेक्सिबल नहीं होते, जिसके वजह से लोग आगे नहीं बढ़ पाते। तो आपको इसीलिए ये वाले बायस से भी बचना चाहिए। ये था Three B के two Bs. Last third B आता है बुलशिट्स का। बुलशिट्स में तीन चीजें आती है जिस पे आपको फोकस करना है। पहला है क्रचेस। क्रचेस मतलब एक्सक्यूजेस की दुकान। मैक्सिमम लोग है ना बहुत बुलशिट होता है। मैं कई सारे लोगों से बात करता हूँ और बात करते समझ में आ जाता है कि यार ये लोग है ना सिर्फ एक्सक्यूजेस ढूंढ रहे हैं। अगर मैंने उनको जैसे फॉर एग्जांपल मैंने किसी को बोला कि आपको वीडियो बनाना चाहिए तो लोग बोलेंगे भाई मेरे पास कैमरा नहीं है। मैंने बोला कि भाई ठीक है कैमरा नहीं है तो मोबाइल से बनाओ, तो बोलेंगे यार ठीक है मोबाइल है लेकिन मोबाइल से कर लूंगा, लेकिन मोबाइल में वो ऑडियो रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं होता है। तो मैं बोलूंगा ठीक है ऑडियो रिकॉर्ड के लिए आप अडोबी पॉडकास्ट एनहांसर जो है वो सॉफ्टवेयर वो यूज कर लो। तो फिर वो लोग कोई और एक्सक्यूज देंगे। ऐसी मतलब जितने भी मैं लोगों को सोल्यूशन दूंगा वो लोग उसके ऊपर कोई ना कोई प्रॉब्लम गिना देंगे जो कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो बुलशिट होता है। Not for me, for them. ये एक्सक्यूजेस, ये फेरी टेल्स उन्हें कभी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ने देंगे। इसलिए ये बुलशिट से हमेशा बचते रहो, एक्सक्यूजेस से हमेशा बचते रहो। आपको वो इंसान कभी नहीं बनना है जो सिर्फ अपने सर्कमस्टेंसेस के ऊपर सारा ब्लेम डाल देता है कि यार मैं नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ये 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 रीजन है। नहीं, जब तक आप ये करते रहोगे तब तक आप middle class trap को तोड़ ही नहीं पाओगे। सेकंड बुलशिट जिससे आपको बचना है वो है क्लीशेज। कई बार लोग है ना कुछ मंत्रास बना लेते हैं अपनी जिंदगी में जिसे वो लोग बार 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 रिपीट करके अपनी जिंदगी में यूज करते रहते हैं। जैसे कि for example money is the root of all evil. ये तो अमीर लोग होते ही चोर है, सारे बिजनेसमैन फ्रॉड होते हैं। अच्छा सच्ची का तो क्या रतन टाटा सर जी और अजीम प्रेम जी जैसे जो बहुत अच्छे लोग हैं वो लोग भी फ्रॉड है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। कई बार इसीलिए लोग क्लीशेज मत बना के रखो चीजों को, स्पेशली बैड क्लीशेज जो बने हुए हैं उन्हें अवॉइड करना स्टार्ट करो। थर्ड बुलशिट है कल्ट्स। कई बार लोग है ना ऐसे लीडर्स और ऐसे गुरुज लोगों से ना इंस्पायर्ड हो जाते हैं जो फिर उन लोग को जो भी बोलते हैं उसे वो अंधाधुन फॉलो करते हैं। जबकि देखो हाँ, कल्ट्स में जाना अगर अच्छे कल्ट्स है, कल्ट्स इन द सेंस अगर आपका कोई ग्रुप है, स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है जहां पे लोग आपको ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं, जहां आपकी इंडिविजुअलिटी को, जहां आपकी वे ऑफ थिंकिंग को रिस्पेक्ट किया जाता है, वैसी जगह जरूर जाओ। लेकिन अगर आप कोई ऐसी जगह कल्ट पे जा रहे हो जहां को स्पेसिफिकली हर एक चीज बताई जा रही है कि आपको ऐसा ऐसा ही करना पड़ेगा और आप खुद क्वेश्चन नहीं कर सकते हो, आप उसे चेंज नहीं कर सकते हो, तो अगेन काइंड ऑफ बुलशिट जगह हो सकती है जिससे आपको बचना चाहिए। अब इन बुलशिट से लड़ने के लिए ऑथर ने तीन बुलडोजर्स भी बताते हैं जिनके हेल्प से आप इन बुलशिट्स को तोड़ सकते हो। तीन टेक्निक आप बोल सकते हो। पहली टेक्निक है सोक्रेटिक क्वेश्चनिंग। बेसिकली जब भी आपको कोई चीज सुनने मिल रही है, कोई भी बात आप सुनते हो तो उसे क्वेश्चन करना स्टार्ट करो कि क्या ये जो बात बोली जा रही है क्या वो सच में सेंस वाली है या फिर कुछ भी बोल रहा है। देखो यूजुअली आप क्वेश्चन करोगे तो आपको समझ में आएगा कि यार nothing is black and white. जब भी मैं क्वेश्चन करता हूँ तो मुझे ये चीज समझ में आती है कि जो भी बातें लोग कई बार लोग बोलते हैं, इवन मैं भी बोलता हूँ, तो मैं जो भी बातें बोल रहा हूँ वो एकदम हंड्रेड परसेंट हमेशा सच नहीं रहेगी, या जो भी बात मैं बोल रहा हूँ मैं हमेशा गलत नहीं निकलेगी, कभी सही निकलेगी कभी गलत निकलेगी, वो सर्कमस्टेंस की बात हो जाती है जो आपको समझना चाहिए। इसलिए हमेशा सोक्रेटिस की तरह क्वेश्चनिंग करते रहो।
सेकंड है द कैंसर कोरोलरी. बेसिकली सीधा सिंपल एग्जांपल से बताओ तो कई बार है ना लोग दूसरों की बैक स्टोरी से बहुत हुक हो जाते हैं कि यार मैं इस बंदे की बात नहीं सुनूंगा, ये बंदा तो बहुत यंग है, या फिर ये बहुत ओल्ड है, या तो पुराने जमाने की सोच रखता है, या फिर ऐसा या वैसा। जबकि अगर आपको कोई चीज़ सीखनी है, कुछ अपने आपको जिंदगी में आपको करना है और आपको लगता है कि वो सामने वाले इंसान के पास उसका आंसर है, तो उसकी बैक स्टोरी इररेलेवेंट हो जाती है। आपको उससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि वो कौन सी जात का है, कौन से धर्म का है, उसकी सोच क्या है। अगर आपको लगता है कि यार ये बंदा बिजनेस में अच्छा है और मैं इससे बिजनेस सीख सकता हूँ, तो आपको उसके पास जाके वो चीज़ सीखना चाहिए। हर एक चीज़ सीखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको जो चाहिए अगर वो इंसान के पास वो चीज़ है, आपको उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। थर्ड है आइडेंटिटी कैटलिज्म्स। बेसिकली इसका सिंपल मतलब होता है, यही बोलते हैं ना कि यार कोई भी चीज़ जब आप सिखा रहे हो तो ट्राई करो उससे पहले खुद अपनी लाइफ में अप्लाई करो, और जब आप खुद अप्लाई करोगे उसके बाद वो चीज़ करोगे तो ज़्यादा लोग आपको पसंद भी करेंगे, आपकी बात समझेंगे भी और आपको फॉलो भी करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मेरा भी एग्जाम्पल देता हूँ, मे-, मेरा भी दिल किया ना कि ना मैं एक बिजनेस कोच बन जाऊँ, ठीक है, बट फिर मुझे समझ में आया कि यार मैंने इतना ज़्यादा बिजनेस नहीं किया, मैं जो चीज़ में एक्चुअल में अच्छा हूँ वो है कंटेंट क्रिएशन, और कंटेंट क्रिएशन में भी जिस चीज़ में मैं ज़्यादा अच्छा हूँ वो है कंटेंट राइटिंग, ये सारी चीज़ें। तो इसीलिए मैंने फोकस किया कि मैं इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करूंगा, कंटेंट राइटिंग सिखाने पे, कंटेंट क्रिएशन सिखाने पे, बिकॉज उसमें मेरा एक्सपीरियंस छः सात साल का है जिसमें मैंने रिजल्ट्स भी क्रिएट किया। तो इसीलिए ना आप अपनी आइडेंटिटी, आपके पास जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट अगेन आपकी स्ट्रेंथ है, उस पर फोकस करके उससे रिलेटेड एक्शन लो। किसी और की आइडेंटिटी को चुरा के एक फेक आइडेंटिटी लोगों के सामने डालने की कोशिश मत करो जो आप नहीं हो। बस ये थे Three Bs, जिसमें बिलीव आ गया, बायसेस आ गया, बुलशिट्स आ गया, जिसके सारे सोल्यूशन भी मैं आपको दे दिया हूँ। बट अभी भी आप देखोगे तो ये डायग्राम का सिर्फ ये पार्ट ही कवर हुआ है। अगर आप चाहते हो कि यार आगे की भी डायग्राम को मैं एक्सप्लेन करूँ तो देखो यहाँ तो मैं अभी नहीं कर पाऊंगा, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। बट आप चाहते हो कि मैं इसकी पूरी सीरीज ही बना दूं काइंड ऑफ, आगे की एक एक बातें अच्छे अच्छे, इसमें बहुत सारी बातें एक्चुअली इंटरेस्टिंग बातें इस बुक में, जो आप चाहते हो मैं आपको बताऊँ तो अगेन कमेंट करके जरूर बताना कि आपको नेक्स्ट पार्ट भी चाहिए, तो मैं इसके ऊपर और वीडियो, एक और वीडियो बना दूंगा, ठीक है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा के रखना, बिकॉज जब भी मैं इसका नेक्स्ट पार्ट डालूं तो आपको फिर मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज करके रखो। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपने इस वीडियो का पहला पार्ट नहीं देखा है तो वो जाके देख लेना, यहाँ पे कहीं आ जाएगा, यहाँ पे या फिर यहाँ पे, वहां से जाके देख लेना। आई बटन डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक होगी। अभी के लिए ऐसी ही मैं यही बोलूंगा, अगेन देखो जितनी भी सारी बातें हैं ना, लोग हैं ना यही सारी बातों को कई बार कोर्सेज में बना के पैसों में बेचते हैं, मैं आपके साथ फ्री में शेयर कर रहा हूँ, तो उस चीज़ को अप्रिशिएट करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन इसलिए जरूर दबाना, ताकि मैं आपको ऐसी अमेजिंग डेप्थ वाली नॉलेज फ्री में देता रहूँ, ठीक है। अभी के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।